नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको विद्यार्थियों के अध्ययन कक्ष के बारे में जानकारी दूंगा। आप कई बार देखते होंगे अपने आसपास कि बहुत से बच्चे खेलते कूदते रहते हैं, पढ़ते हुए नज़र भी नहीं आते हैं, पर जब उनके रिजल्ट्स आते हैं एग्जामिनेशन के तो उनके मार्क्स बहुत अच्छे होते हैं। और कई बच्चे ऐसे देखे होंगे जो हमेशा पढ़ते ही रहते हैं, मतलब और बहुत समय लगाते हैं पढ़ने में, उसके बाद भी जब उनका रिजल्ट आता है तो बहुत अच्छा नहीं आता, कई बार फेल भी हो जाते हैं। तो ठीक है, इसमें उन बच्चों के भाग्य के साथ साथ वास्तु का भी बहुत बड़ा रोल होता है कि वो जहाँ पढ़ रहे हैं, जिस घर में रह के पढ़ रहे हैं, उस घर, उस जगह का वास्तु कैसा है। तो आज आपको बताऊं, यदि किसी परिवार में अलग से बच्चों का अध्ययन कक्ष है, पढ़ने का एक अलग से कमरा है, वो कमरा कैसा होना चाहिए, वो बच्चों को किस तरह पढ़ बैठ के पढ़ना चाहिए, उसके बारे में जानकारी अभी दे रहा हूँ आपको मैं। मान लीजिए ये एक घर के अंदर एक कमरा है, तो कोशिश करना चाहिए उस कमरे में जहाँ बच्चे पढ़ेंगे वो कमरा में दरवाज़ा जो हो, यदि पूर्व दिशा में है, मतलब आने की रास्ता यहाँ से है तो इधर होना चाहिए, इधर नहीं होना चाहिए। यदि दक्षिण से उसमें आने का रास्ता है तो इधर से होना चाहिए, इधर से नहीं होना चाहिए। यदि पश्चिम से रास्ता है तो इधर से होना चाहिए, इधर से नहीं होना चाहिए। और यदि उत्तर में है तो आने का रास्ता, रूम में अंदर आने का रास्ता इधर होना चाहिए। इससे क्या होता है कि आपका प्लेसमेंट ऑफ फर्नीचर इस रूम का बहुत अच्छा हो जाता है। बच्चों की स्टडी टेबल यहाँ लगाई जा सकती है, यहाँ लगाई जा सकती है, बच्चों का पलंग यहाँ लगाया जा सकता है, इस तरीके से यूँ लगाया जा सकता है। क्योंकि पढ़ाई के लिए तीन दिशाएं महत्वपूर्ण हैं, एक है पूर्व, दूसरा कोण है ईशान कोण और उत्तर। पूर्व दिशा का स्वामी सूर्य है, इसका प्रतिनिधि ग्रह स्वामी गुरु है और इसका बुध है। ये तीनों जो ग्रह हैं वो ज्ञान देने वाले ग्रह हैं। तो होना क्या चाहिए, जब बच्चे पढ़ाई करें तो उनका मुंह बेहतर तो होगा पूर्व दिशा की ओर हो, यहाँ नहीं हो सकता, कोई कारण ऐसा है तो ईशान की तरफ हो या उत्तर की तरफ हो। कभी भी बच्चे पढ़ाई करते वक्त पश्चिम की ओर या दक्षिण की ओर मुँह करके ना बैठे। एक वो बच्चों को पढ़ने में बहुत मेहनत करना पड़ेगी, उनको अपना सब्जेक्ट समझ में नहीं आएगा और पिछड़ते जाएंगे। जो बच्चा पूर्वमुखी होकर बैठेगा सबसे अच्छी पोजीशन है, उससे थोड़ी कमज़ोर पोजीशन उत्तर की आती है। ये बच्चे कम समय में खेलते कूदते, मतलब सम, बहुत कम पढ़ाई करेंगे और अच्छे नंबरों से पास होते नजर आएंगे। उन्हें अपना सब्जेक्ट बड़ी जल्दी समझ में आएगा और जल्दी समझ में आएगा, उनकी रुचि बनेगी और पढ़ने की। ऐसे में अब यदि उनको अपना कमरा, अब यहीं सोते हैं वो, तो उनका पलंग इस तरह लगाना चाहिए कि उनका सिर पश्चिम में रहे, पैर पूर्व की ओर रहे, ताकि वो लेटे लेटे पलंग पर ही पढ़ना चाहें तो उनका मुंह पूर्व दिशा की ओर ही रहे।
ऐसा ना हो कि आपने पलंग यूँ लगा दिया, बच्चा सोते वक्त यहाँ सिर रख के पढ़ रहा है तो पश्चिम की तरफ मुँह करके पढ़ाई कर रहा है। तो एक बात को आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है ना। यदि आपको कंप्यूटर लगाना, कभी ईशान इस हिस्से में कंप्यूटर मना रखें, जैसे स्टडी टेबल यहाँ लगा है तो कंप्यूटर इधर कहीं आ जाए, बस इस स्टडी टेबल के इधर, इधर है तो इधर आ जाए, इधर का तो मैंने आपको मना ही करा है, तो इधर या इधर है, ईशान कोण की तरफ नहीं आना चाहिए स्टडी टेबल, ठीक है। यदि आपको कमरे में भगवान की फ़ोटो लगाना है या कुछ ऐसा करना है या महापुरुषों की फोटो, फोटो लगाना है ताकि मोटिवेशन मिले, तो कोशिश करिए वो यहाँ लगे। भगवान की फ़ोटो तो कम से कम इसी दिशा में लगे, महापुरुषों की फ़ोटो आप कहीं भी लगा सकते हैं। दूसरा एक अनुभव में आया है, टोटका कह लें, अनुभव कह लें, क्योंकि बुध ग्रह उसका प्रतिनिधित्व करता है कि जिस रूम में बच्चे पढ़ाई करते हैं वहाँ कुछ खाने पीने की चीज़ें, स्नैक्स रख दिए जाएँ, जैसे बिस्किट, चना, मूंगफली, ऐसी कुछ चीज़ रख दी जाए, तो अनुभव में आया कि वो बच्चे पढ़ाई में तेज़ निकलते हैं। यदि किसी के घर में अलग से study room नहीं है, छोटा घर, एक, एक हॉल है, एक आध बेडरूम में बच्चे हॉल में बैठ के पढ़ रहे हैं, तो जो हॉल में बैठ के बच्चे पढ़ते हैं वो बच्चे हमेशा बुद्धिमान होते हैं। जो उनका एक लिविंग रूम या हॉल है उसी के अंदर पढ़ाई करें। बस कोशिश, वो कोशिश क्या करना सिर्फ एक ही काम है, वो ये कि बच्चे पूर्व दिशा की ओर मुँह करके बैठे। ये एक हॉल है, बच्चे यहाँ कहीं भी बैठ जाए, सोफ़ा लगाए, एक टेबल, ये बैठ के पढ़ रहे हैं, पर मुँह उनका इधर रहे। कभी सोफ़ा ऐसा रखा और यूँ बैठे हैं तो उनको नहीं, अपना सब व्यवस्थित करें ताकि सिटिंग अरेंजमेंट ऐसा रहे कि उनका मुंह पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए पढ़ते वक्त। सेकंड चॉइस में उत्तर दिशा या ईशान कोण इस तिरछा बैठ जाए, पर बेस्ट यही है। मैंने कई स्कूलों में सिटिंग अरेंजमेंट क्लासरूम के चेंज कराए हैं, बोर्ड मैंने इस तरीके से लगवाए हैं कि पूर्व में बोर्ड है, बच्चे सब बैठे हुए लाइन से इधर मुँह करके पढ़ाई कर रहे हैं, उन पूरे स्कूल के रिजल्ट सुधरे हैं। तो दोस्तों मेरा ये कहना है कि आप बच्चों को जब भी पढ़ें पूर्व दिशा की ओर मुँह करके पढ़ें, वो ऐसे में उन्हें ज़्यादा समय पढ़ाई में नहीं देना पड़ेगा, कम समय में उनको अपना सब्जेक्ट समझ में आएगा और वो खेलते कूदते अपने अच्छे नंबरों से पास होकर अपना भविष्य बना सकेंगे। धन्यवाद।